So good morning everyone welcome to travel gadgets तो आज ये कोई गैजेट वाली वीडियो नहीं है बट गैजेट के रिलेटेड ही वीडियो है। सो मैंने सोचा इस चैनल पे डालनी ज़रूरी है। आज मॉर्निंग मेरे को लोकल police station से call आती है दैट हमें वो बोलते हैं कि हमें पता चला है कि आपके पास drone है तो आपको दो बजे police station कंफर्म एक police station है वहाँ पे बुलाया। तो ठीक है मैं वहाँ पे जा रहा हूँ क्योंकि आ, क्या है कि अगर आपके पास drones है बट पहले तो ये है कि आपको उस drone को रजिस्टर करना पड़ेगा। तो अब वैसे मेरे पास टॉय कैटेगरी का उसको ज़रूरत नहीं है रजिस्टर करने की बट स्टिल मैंने रजिस्टर करवाया है। तो कुछ इन्फॉर्मेशन होती है, कुछ टेक है, कुछ रूल्स हैं जिसके अकॉर्डिंग आपको drone को उड़ाना पड़ेगा। तो अभी मैं वैसे तैयार होकर निकल रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ police station.
A few moments later.
So police station से मैं घर आ गया था और वहाँ क्या हुआ वो बताने से पहले मैं आपको कुछ और बताना चाहता हूँ कि आ, क्या होता है कि हम सारे जो भी हैं जो drone चलाते हैं जो drone पायलट हैं चाहे वो आ, मिनी के हैं चाहे वो mavic के हैं चाहे उससे बड़ी कैटेगरी जो drone के पायलट्स हैं उनको ये चीज़ ध्यान रखनी चाहिए कि वो डीजीसीए का जो डिजिटल स्काई का जो मैप है जिसको हम सारे फॉलो करते हैं जिसके जिसमें हर एक एरिया को स्पेसिफाई करा गया है डिफाइन करा गया है कि कहाँ पर हम drone कौन सी हाइट पे चला सकते हैं और हम कहाँ पे drone नहीं चला सकते। पहली बात तो हमें उसके रूल्स को फॉलो करना है। अब ग्रीन एरिया जहाँ पे है वहाँ पे हम उसको उड़ा सकते हैं बट ग्रीन एरिया में एक और चीज़ देखनी पड़ती है कि ग्रीन एरिया में जो लोकल अथॉरिटी है उसने कोई रिस्ट्रिक्शंस तो नहीं लगाई हुई। मैं अब ये चीज़ क्यों बताई है? क्योंकि police station में हमें वही बताया गया कि चाहे मेरा ग्रीन एरिया है, अब मैं जहाँ पे रह रहा हूँ ना वहाँ पे चलो आसपास तो आर्मी एरिया, बट जहाँ पे पर्टिकुलर मैं मेरा घर है, मेरा रेजिडेंस है, वहाँ पे ग्रीन एरिया है, ठीक है। ग्रीन एरिया मीन्स टू से यहाँ पे मैं वन ट्वेंटी मीटर तक उड़ा सकता हूँ, बट उसके बाद अप्लाई होती है लोकल अथॉरिटी की जो रिस्ट्रिक्शंस हैं। तो उन्होंने वहाँ पे वही बताया कि drone क्या है, आर्मी एरिया में दो तीन बार डिटेक्ट हुए हैं। ऑब्वियस आर्मी एरिया के आसपास पैलेस हैं, जो शादी वाले वेडिंग पैलेस हैं, तो वो भी हो सकते हैं। बाकी हम उस चीज़ को ज़्यादा तवज्जो नहीं दे सकते या उस चीज़ को हम ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दे सकते, ठीक है। हमें बस ये देखना है कि अब हम उन एरियाज़ में drone ना उड़ाएं, क्योंकि हमें क्या करना है, डीजीसीए की जो गाइडलाइंस हैं, जो डिजिटल स्काई मैप है, ठीक है, उसकी गाइडलाइंस के अलावा हमें लोकल का भी देखना पड़ता है। तो अगर तो आप अच्छे से चलाओगे, लोकल अथॉरिटी को मद्देनज़र रखते हुए drones उड़ाओगे तो सही है, अदरवाइज़ आपको प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ेगी। चाहे आपका drone टॉय कैटेगरी का है, means two nine two forty nine gram से नीचे भी है, बट स्टिल अगर कुछ लोकल एरिया पे आपको रिस्ट्रिक्शंस है तो आपको वहाँ पे हर एक drone के लिए रिस्ट्रिक्शंस होगी। क्योंकि आप में से कई बंदे हैं जो इसकी 15 मीटर की ब्रेक करके इसको 300 मीटर या 500 मीटर तक भी लेके जाते हैं। सो इसलिए लोकल अथॉरिटी की जो रिस्ट्रिक्शंस है उसको फॉलो करना चाहिए। सारी D G C A map के बाद लोकल अथॉरिटी की जो रिस्ट्रिक्शंस हैं उसको भी फॉलो करना चाहिए। तो इस ब्लॉग में मैं यही बताना चाहता था, अगर किसी को DGCA जो डिजिटल स्काई का मैप है उस पर फुल एक्सप्लेनेशन वीडियो चाहिए या फुल एक्सप्लेन वीडियो चाहिए तो मेरे को कमेंट में बता दियो, मैं उस पर एक्सप्लेन वीडियो बना दूंगा कि इंडिया में कौन कौन से एरिया और कैसे एरिया देखना है और कैसे मैप को चेक करना है, कौन से एरिया में कितनी हाइट तक उड़ा सकते हैं। तो इसी के साथ ये व्लॉग यहीं पर ख़त्म करते हैं। Thank you for watching the vlog.